कोरोना काल में मृत्यु हुई सोनबाई यादव के पुत्र को अब तक अनुकंपा नियुक्ति नहीं मिली है। इसके लिए उसे दर दर की ठोकरें खाना पड़ रहा है। पीड़ित अधनूराम यादव ने अनुकंपा नियुक्ति की मांग को लेकर निगम आयुक्त के पास ज्ञापन सौंपा है। durg निगम की अनदेखी के चलते निगम की कार्यरत महिला कर्मचारी स्वर्गीय सोनबती यादव की कोरोना काल में मृत्यु हो जाने के बाद से उनके पुत्र अधनू राम यादव को अनुकंपा नियुक्ति को लेकर दर दर की ठोकरें खाना पड़ रहा है। आम आदमी पार्टी ने आवाज उठाते हुए सहयोग से पीड़ित से durg निगम पहुंचकर आयुक्त के नाम ज्ञापन सौंपा। बता दें कि सोनाबाई यादव की मृत्यु के बाद नियम अनुसार उसके पुत्र अधनू राम यादव को अनुकंपा नियुक्ति मिलनी चाहिए थी, लेकिन लगभग चार वर्ष होने के बाद भी निगम के द्वारा उसे अनुकंपा नियुक्ति नहीं दी गई। इस कारण अधनू राम यादव ने आम आदमी पार्टी से मदद की गुहार लगाई। पूर्व में अनुकंपा नियुक्ति को लेकर पीड़ित माननीय उच्च न्यायालय से अपनी गुहार लगा चुका है। इस संबंध में पीड़ित और आम आदमी पार्टी के नेताओं ने अपनी प्रतिक्रिया दी।
नाम है अग्नु यादव। मैं उरला गाँव का रहने वाला निवासी हूँ मैं, durg जिला का। और मेरे माँ निगम में नौकरी करते थे, लोक कर्म विभाग में। अभी तक तो मैं दो साल हो गया है निगम का चक्कर काटते काटते हुए। आता हूँ तो अधिकारी लोग बोलते हैं कि अगले महीना आना, नहीं तो परसों आना, ऐसा ऐसा करके दो साल ऐसे ही बीत गया सर। मैं इतना मजबूर हूँ मैं, क्या बताऊँ मैं। मैं एक ही था मेरे माँ ले दे के शादी किया था, उसका कर्जा भी नहीं छोड़ पाया हूँ। कर्जे वाले लोग आते हैं, रोजी मजदूरी जाता हूँ और कोई नहीं है। मेरे बड़े भाई लोग, वो लोग सब अलग रहते हैं। मैं चाहता हूँ छोटे मोटे जो भी काम हो मिल जाए।
उनकी माँ ने 32 साल तक नगर निगम की सेवा की। 2020 में कोरोना के समय में उनकी असामयिक मृत्यु हुई। उनकी उम्र उस समय बासठ वर्ष थी। नगर निगम के अनुसार से उनको अनुकंपा नियुक्ति मिलनी चाहिए। अब ये पढ़ नहीं पाया, जो भी स्थिति हुई हो कि ये केवल पाँचवीं पढ़ पाया है और ये नियम अभी बदलाव हुआ है। पहले तो ऐसा नियम था नहीं। 2018 में इन्होंने बताया कि कोई आदेश आया था, उसमें बारहवीं का पास किया गया है, लेकिन बीच-बीच में सरकार उस नियमों में शिथिलीकरण करती है। तो हम भी चाहते हैं, सरकार से मांग करते हैं कि शिथिलीकरण करके इनको अनुकंपा नियुक्ति दी जाए।
के पास एक शिकायत आई, ये अग्नु है, उसने बताया कि उनकी माताजी की डेथ अनु कोरोना में 2020 में हो गई थी और 2020 से ये लोग ये चक्कर काट रहे हैं और इनको अनुकंपा नियुक्ति नहीं मिल रही है। जब हम लोगों ने संपर्क किया निगम के अधिकारियों से तो उन्होंने बताया कि इसकी शिक्षा पाँचवीं तक पास है ये, और अभी सरकार ने नियम बदल दिए हैं, मिनिमम बारहवीं पास होनी चाहिए। अब सवाल ये है कि जो लोग पहले से कम पढ़े लिखे हैं और या उनके जो माता पिता थे जो यहाँ निगम में अभी भी कर्मचारी हैं और वो उनके बच्चे कम पढ़ लिख पाए, तो उसके लिए इनको क्यों वो किया जाए, इनको क्यों दंडित किया जाए, उसकी सज़ा इनको क्यों मिले? तो इनको अनुकंपा नियुक्ति भृत्य की नौकरी तो इनको देनी चाहिए। तीन साल से चक्कर काट रहा है। इसी विषय को लेकर के हम लोग आयुक्त से मिलने आए थे।
ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.